हेलो फ्रेंड, वेलकम टू होम स्टाडी चैनल, होम स्टाडी चैनल में आप लोगों को स्वाधत है, आज हम लोगों का part 3, loss of indices का chapter हम लोग डिसकास करने जा रहे हैं, हम दो दिन, पहला दो दिन में part 1 और part 2, part 1 में जिन में हम लोग सारे formula को और basic concept को हम लोग डिसकास किया था part 2 में हम लोगों को एक एक formula के उपर, एक एक problem लिया और उसी formula को हम लोग सारे concept clear किया, हाज हम लोग part 3 में most expected जो question है, जो हमेशा हम लोगों को exam में जिन question को हम लोगों को दिखने का हमेशा chance रहता है, और कोई भी competitive exam में जो question हम लोगों को मिलता है दिखने के लिए, ऐसा ही question में आज आप लोगों को solve कराऊंगा, ठीक है, पहला दो part जिन्होंने नहीं देखा, प्लीज देख लीजिए और चैनल को, प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो, चलो हमारा class start करते है, class में हम लोग सबसे पहले एक question ले लेता है, ये question, एक comment marks में मेरे पास आया था, वार्श्रम में ये question, जो request रहा था, जो solve करने के लिए, चलो देख लेता है, ये question को, मैंने उनके लिए solve किया, 3, question ऐसा कुछ था, 3 to the power x to the power square, मैंने आप लोगों को इसके पहले एक बात बोल दिया था, a to the power m to the power n, एक nautical to, nautical to a to the power m, n, ये question मेंने आप लोगों को, साइध मेंने second plus और first plus में में आप लोगों को बोल दिया था, ये nautical to है, ये हमेशत hand में रगना, ठीक है, तो चलो, ये question क्या है, 3 to the power x to the power square, और is to, 3 to the power x equal to 9 is to 1, आपको क्या करना है, x का value निक करना है, अब लोग मुझे बताओ, क्या कर हुए, क्या कर हुए, मैंने आप लोगों को बोला था, आप लोगों को मैंने एक example, एक formula, ये मैंने बार बार बोला हूँ, a to the power m, divide a to the power n, अगर है, अगर बेस आपका सेम है, पावर चाहे कुछ भी रहे, तो क्या होगा, पावर क minus x, भाई, ये x के उपर power है, 2, x के उपर power है, 2, ये मतलिक न, 2x मत कर देना, अगर 2x कर दोगे, तो मतलब ये equal कर रहे हो, अगर equal कर रहे हो, तो आपको क्या मिलेगा, 0 मिलेगा, ठेक है, धैन रगना, ये problem, ये जो actually formula है, बहुत जादा conceptual formula है, कभी भी ये equal नहीं है, ठेक है ये धेन में रगना, तो 3 to the power x to the power square minus x equal to 9, भाई, 9 by 1 equal to 9, 9, तो ये मुझे बताओ, ये जो 9 है, ये जो 9 है, ये क्या है, 3 का square है, ये 3 का square है, मैंने question में बोल दिया था, अगर a to the power m है, अगर a to the power n है, तो अगर base equal है, तो power b equal होना चाहिए, ठीक है, पावर b equal होना चाहिए, a nautical to 0, ठीक है, question समझ में आ गया, तो क्या है, हम लोग आसानी से बोल सकते है, x square minus x equal to 2, x square minus x equal to 2, ठीक है, तो हम लोग आसानी से, x square minus x minus 2 equal to 0, x square minus x minus 2 equal to 0, ठीक है, तो देखों, x square minus x minus 2, इसको क्या है, ये quadratic equation का formula है, तो हम जब quadratic equation पढ़ाएंगे, तब आप लोगों को और भी वैतास समझ में आएगा, चलो, आप ही देख लो, कैसे solve करते है, ठीक है, x square है, तो इसको इन में जो है, इनको multiplication ऐसा लिगना है, जैसे इसको plus और minus करके, इन में क्या है, 1 आ जाए, इन में कुछ नहीं है, मतलब वहाने, ठीक है, तो 2 into 1, मतलब minus 2 x plus x minus 2 equal to 0, तो यह क्या है, x, x minus 2 plus 1, x minus 2 equal to 0, तो हो गया कि था, x minus 2 और x plus 1 equal to 0, तो क्या हुआ, x equal to 2 और minus 1, x equal to 2 और minus 1, समझ में आ गया भाई, समझ में आ गया ना, formula समझ में आ गया, question समझ में आ है, चलो, यह first question था, first question इसलिए लिया, क्यूंकि देखो भाई, यह एक request भी आया, और मुझे लगा भाई, यह question आप लोगों सबको बूलना है, क्यूंकि 3 to the power 4 है, power की भी 4 है, ठीक है, इसलिए मैं ने लिया, x square minus x लिखा, मैं ने किया, यह 2x नहीं किया, अगर 2x करोगे, तो question का answer आपका क्या होगा, गलत होगा, समझ में आ रहा है, क्या सी किया, और एक बर वीडियो देखो, समझ में आ जाएका, next question लेकिने जा रहा है, जो हमारा बहुत ज़्यादा important question है, और ऐसे question हमेशा हम लोगों को देखने के, question में देखने को लिए मिलता है, ठीक है, चलो, क्या question ले लिया, मैंने question ऐसे कुछ ले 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 ताओ, question पहले ले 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 ताओ, देखो भाई, question ले लिया, question क्या लिया, पी q root of x to the power p by x to the power q, into qr root, qr, यह है r, ठीक है, qr root x to the power q by x to the power r, और यह है, into rp root, root के अंदर क्या है, x to the power r by x to the power p, यह formula मैंने आप लोगों को फजडे बोल लिया था, क्या बोला था, अगर सपोज देखो भाई, मैंने बोला square root of a, इनका मतलब क्या है, square root of a, a का मतलब क्या है, देखो square root जह भी बोलता हो, तब इनके सामनी क्या होते, 2 रहता है, याद रगना, और इसको क्या लिखता है, a one by two, समझ में नहीं आए ना, क्यों लिखा, चलो एक example ले ले लता है, example 4 है, मैंने बोला 4 का square root क्या है, आप बताओगे, अरे इनके तो simple 2 है, मैं बोलूँगा कैसे है, आप बोलोगे, ये भी बहुत असन है, चलो, इन में तो है 2, इन में तो है 2, और ये 4 का मतलब क्या है, 4 का मतलब 2 का square है, ठीक है, मैं बोलूँगा बहुत अच्छा है, तो ये जो है ना, ये 2 का तो square है, और ये जो root के सामने जो 2 है, ये क्या होता है यह पाउर में जाके डिवाइड फॉर्म में लिखा होता है इसलिए क्या होते दो-दो काटके 2 तुदी पाउर वान होते है जो इकल टू होता है आप समझ में आया मैं बोलूंगा यार बहुत बढ़िया बता है आपने ठीक है चलो समझ में आगी आप आप चलो नेक्स वीडियो में यह प्रॉब्लेम आप सल्व करते हैं मजा आजाएगा क्या करोगे x to the पर फी by x to the पर q भाई ओई तो बात आ गया e to the ग़ा by e to the पर n क्या करोगे root के अंदर बताओ जल्दी बताओ आँ सई एंसर दिया x to the पर p-q x to the power p minus q अभी बोला मैंने किया square root के आगे जो कुछ है वो power के divide form में चला जाते तो ये हो जागा p by q into ये क्या हो जागा x to the power q minus r by q r q minus r by q r ठीक है अब ये हो जाएगा x to the power r minus p r minus p by r p by r p ठीक है समझ में आया समझ में आया आप बताओ a to the power m into a to the power n into a to the power कुछ भी रहे है मैंने बोला चितने भी multiplication रहे है अगर base सेम है power कुछ भी रहे तो उन लोगों को क्या होगा summation होगा power का क्या होगा summation होगा तो x आप क्या होगा p plus q by p q plus q minus r by q r plus r minus p by r p समझ में आ गया आप क्या करना है x इनक क्या है lcm है lcm क्या होगा p q q r r p मतलब p q r p q r इसमें p q है मतलब r r से multiply होगा r p plus q यह होगा q into r है तो p होगा p into q minus r q minus r और अगर यह है आपका r into p है तो q q into r minus p r minus p ठीक है समझ गया चलो आप क्या है next line में क्या होगा next line में देख लेते है x to the power p r p q r p q minus p r देखो भाई इसमें plus p r इसमें plus p r अगर multiplication करूंगा और इसमें minus p r तो यह कटेगा इसमें plus q r है इसमें plus q r है इसमें क्या है इसमें तो इसमें आपका है क्या इसमें है आपका plus q r plus qr है और ये आपका है plus qr ये आपका plus ये minus था ये हम लोगों का minus था देखो पहले p minus q था न तो हम लोग इसमें गलती से plus लिग दिया sorry उनके लिए तो ये भी होगा plus नहीं ये होगा minus तो ये है minus qr ये है minus qr ये है आपका क्या plus qr plus qr plus qr कटेगा यह है आपका minus pr minus pr plus pr कटेगा और क्या है qr qr कट गया और pq plus pq और minus p2 यह भी कटेगा मतलब उपर में क्या होगा 0 होगा और 0 by pqr तो मतलब क्या है something to the 0 by something equal to क्या होते हमेसा 0 और something to the 0 equal to always क्या होता है one समझ में आया यह question बहुत ज्यादा important है इसलिए question important है ना एक ही question इसलिए important बन जाता है क्योंकि यह formula के लिए इस formula के लिए अगर यह formula किशी का concept में है किशी का concept clear है यह formula को लेकर तो असानी से बना देगा क्योंकि देखो भाई इन के बाद दो a to the bar n into a to the bar n का formula बन रहा है और यह LCM तो हमेशा सारे बन देने कर सकता है ठीक है तो यह है आपका इन formula के लिए सिफ question क्या होते जाते है टाप बन जाता है conceptual बन जाते है यह question छोटा सा question है लेकिन देखने कर दो चलो question ले लेता है चलो question ले लिया first class से जो देख रहा है उनके लिए यह question बहुत ज्यादा आशान है क्योंकि उनको सारे formula पता है मैंने बोला था भाई यह formula a to the power n यह क्या है a to the power n into n का formula है आप क्या करोगे आप क्या करोगे आप करो आप कुछ भी करो आपका answer सेमी आने बला है ठीक है चलो मैं क्या करो 2 to the power n minus 3 by 7 और यह है आपका 2 by 3 तो क्या होगा minus minus कर जाएगा मंतर minus minus हो जाएगा आपका plus minus minus हो जाएगा plus 2 to the power 7 7 कर गया तो 2 to the power 3 cube और यह होगा 2 by 3 तो आपका answer क्या होगा 2 3 into 2 by 3 equal to हो जागा 2 square equal to हो जा पहले minus 7 into यह किया क्या आप लोग 2 to the power minus 7 को fix राके पहली इनको solve कर लो minus 3 by 7 into 2 by 3 तो करके देखो वो भी answer आपको 40 आने वाला है ठीक है देखो भाई formula हमारा यह है चाहिए आप पहले करो इनको solve बाद में करो उनको क्या पहली इनको बाद में इनको चाहिए आपका answer same आने व को हलके में बदलो यह question बहुत ज्यादा तब बन जाता है हम लोगों के exam के time ठीक है चलो एक question बहुत अच्छा question मैंने लेने मला हूं चला भाई मैंने question ले लिया question को पहले देखो और question को मुझे बताओ इसका answer क्या होगा question क्या है आगर question में आपको दे दिया PQR equal to 1 है तो भ पहले first देखाऊंगा second भी दिखा दूँगा ठीक है चलो दिखाता है question को question देख लिया आप मैंने थोड़ा उपर कर रहा हूँ ठीक है question क्या है अगर one plus one plus one plus one plus b plus q to the power minus one देखो भाई हमेशा क्या करना है denominator को same करने का कोशिज करो अगर denominator same हो गया तो असान हो जाएगा एल सेम करने में ठीक है तो denominator को sorry भाई वीडियो में थोड़ा problem हो गया था चलो क्या बोला था अगर आपको question में अगर आपका question में क्या है ना अगर आपका question में one plus q to the power minus one है ठीक है तो ये denominator को same करने का कोशिज कीजिए denominator को same करने का कोशिज कीजिए दिखाओ आप क्या है one plus one 1 plus q by p plus q to the power हमको क्या करना है ना हमको यह देख रहा हूँ चलो बाई 1 plus p by 1 by q यह लिख सकते है तो क्या होगा यह यह होगा q क्यूंकि यह q जाएगा और यह होगा q plus p q plus 1 आगे है ठेक है समझ गया चलो समझ गया एक आगे है फिट सेकंड में क्या है 1 by 1 plus q plus 8 to the power minus 1 8 to the power क्या है 8 to the power minus 1 तो क्या होगा 1 by 1 plus q plus 1 by r 1 by r आप देखो भाई question में क्या दे दिया था question में क्या दे दिया था question में दे दिया था p q r equal to 1 p q r equal to 1 तो r का मतलब क्या है r का मतलब है 1 by p q r का मतलब है 1 by p q और 1 by r का मतलब क्या है 1 by r का मतलब है PQ 1 by r का मतलब है PQ तो 1 plus 1 plus Q plus क्या है P Q दिएक यह वी आगया यह भी आपका आगया समझ लिए आप क्या है आप question है 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus r plus P to the power minus 1 P to the power क्या है P to the power minus 1 इनको कैसे solve करोंगे इनको सल्ब करने का तारीका है 1 plus R, 1 plus R को कैसे लिख सकते हो, R को लिख सकते हो, 1 by PQ, 1 by PQ, कैसे लिख सकते हो, मैंने पहली बोला, ठीक है, और ये क्या है, 1 by P है, 1 by P है, तो LCM अगर करोगे तो क्या होगा न, LCM होगा, PQ, LCM होगा, PQ होगा, PQ के बाद क्या होगा, आपका यह उपर में जाएगा आपका PQ है आपका LCM PQ है आपका LCM ठीक है अच्छा इन में 1 प्लस ठीक है चलो यह क्या 1 है अहां ठीक है यह हो गया आपका PQ LCM PQ LCM है मतलब उपर में चला जाएगा फाइनली में एंसर कर रहो तो और यह हो जाएगा आपका PQ प्लस 1 प्लस है P into Q ठीक है यह हो गया आपका तो PQ भाई हमको तीनों वहलू का पता है मान पता है ठीक है हम उनमें सी पूट करेंगे देखो इनका वहलू का क्या है था एक वहलू दो वहलू तीन वहलू यह तीन व क्या आया था यह एंसर क्या आया था हमको पहले देखो वान प्लस पी फ्लस क्यू मतलब यह आया था आपको यह आपको आया था क्यू बाई क्यू प्लस पी क्यू प्लस वान यह आ गया था ठीक है नेक्स्ट बाला में क्या आया था वान प्लस क्यू बाई यह आया था और ठ करेंगे हम लोग देख लिया क्या क्या आया था और क्या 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 नहीं आया है उनको में नहीं आया सब्सक्राइब ये वहलू ये वहलू हमको दिया था हम लोग ये निकाल लिया इनका इकल टुझ ये है ये इकल टुझ ये है कैसे निकाल लिया पहले देख लो क्योंकि मैंने अभी बोला ठीक ह्ये तो ये क्या हो गा क्यों सिर्निस CROW रूद दह पर में क्या होगा Q1 1 प्लास B प्लास Q, मैंने मुझे एक ही मोटी, पहला यह दिमाग होगा, मुझे मीशन A की होगा, मुझे डिनोमिनेटर किसी भी हालत में, मुझे क्या करना है, सेम करना है, मैंने कोशन में क्या देखा, कोशन में दिखा भाई, चलो 1 P Q है, तो R को मैंने हटाता हूँ, और R का प्लास भाई जो कूज भी है, मैं P Q बठाऊंगा, बस सिंपली आसन तरीका से मुझे डिनोमिनेटर जीता तीनो एक आगया, और डिनोमिनेटर जैसे भी तीनो एक आया, मुझे एलसेम करने का बाद मेरा एकसर भी आ गया, तो समझ में आ गया, समझ में आ गया, चलो, आम मै यह कुशन में को में आया, और मुझे पूछा था है, अंसर के यहाँ होगा, क्या से स्थाल होगा, ठीक है, चलो, देख लेते है, क्या होगा न, हम लोगों को पहली क्या बता है, हम लोगों को बूला, अगर B से E कह, पावार कूछ आ लाग है, तो क्या करोगा, अगर डिव माइनस फोर अगर उपर में जाएगा तो क्या होगा प्लास हो जाएगा प्लास हो जाएगा ठीक है दिम समझ में आ गया तो प्लास हो गया तो भाईशी दिवात है पी तू दिपार फोर और माइनस फोर तो यह हो जाएगा पी तू दिपार सीक्स और यह नीचे में क्या हो जा कर जाना है तो ये क्या हो जाएगा ये डिवाइट में है माइनस हो जाएगा मतलब ए माइनस त्री माइनस और माइनस तू माइनस तू मतलब माइनस और माइनस तू मतलब प्लास तो ए टू दिपावर फाइव और ये हो जाएगा आपका बी टू दिपावर एट ये हो में आपको मैंने कल कुरूशन में आपको बोल दिया था अगर भाई आपको a by b to the power minus 1 है तो आप easily by a लिख सकतो क्या से लिख सकतो मैंने डेली प्रूब नहीं करूँगा मैंने कल प्रूब करके बोला था तो आप पहले वह भाला वीडियो देख लो तो आपको पता चल जाएगा ठीक है तो देखो यह देखो अब यह क्या होगा तो b 42 भाई b to the power a to the power a to the power a to the power a to the power m in यह फ देखो यह क्या है अगर यह है b 42 by a 21 और यहाभ सथी आप से grab कर एंडफ ना तो होगा ना डिवाइटरों फार्वम मेना तो क्या होगा ना reside from मैं थो आप solve करके क्या होगा आपका question solve करके क्या होगा ब to the power 2 b to the power 42 minus 40 equal to b to the power 2 b square into a to the power 25 उपर में जाएगा तो यह हो जागा a to the power 4 क्यासे हो रहा है, simply है भाई b to the power 42 और अगर b to the power 40 है तो उपर में जाएगा, अगर multiplication फर्म में लेके जाओगा तो a to the power 25 उपर में जाएगा और b to the power 40 नीचे में आएगा यह तो हमको सबको पता है और b to the power 42 minus b 40 equal to v2 और अगर a 25 उपर में जाएगा, 21 नीचे राएगा तो 25 minus 21 है a to the power 4 equal to a to the power x into b to the power y आप देखो बहुत धस्व एक कंसेप देखो मैंने आपको भोल दिया था अगर a to the power m into अगर a to the power m, अगर a to the power m equal to a to the power n है तो हमेशा a equal to n होगा, हमेशा a equal to n होगा पर दिखाई दे रहा है मुझे a to the power 4 equal to a to the power x मैंने अशानी से बोल सकते हो, क्योंकि base है equal, तो power भी हमेशा equal होना चाहिए तो हम कह सकते x equal to 4 सेम होए, b to the power y equal to b square तो हम यह भी कह सकते हो, i equal to 2 तो x plus y equal to 6 चलो friend, आपका comment के लिए मैंने यह भी problem solve करा दिया वीडियो अच्छे लगे तो like कर देना, ठीक है वीडियो अच्छे लगे आप मैंने एक या दू problem अभी कराऊंगा उसके बाद मैंने वीडियो को in करूंगा आप देख लेते है, next question देख लेते है देखो भाई मैंने question ले लिया question ले लिया, question में मैंने पूछा भाई, मुझे सबसे बड़ा कुन सा number आया ascending में मुझे बता दो, इसका order बता दो ascending order में बता दो तो आपको answer देना है, answer आप 2, 2, 2, 1, 63, इसको solve करने बैठोगे 3, 2, 2, 2, 1, 45 solve करने बैठोगे पागल हो जाओगे, दीन राज चला जाएगा तो इनके लिए short तरीका है, अब सोचो, अगर मुझे बताओ, अगर किशी question का अगर base equal है, अगर किसी question में अगर base equal दे दिया, दोनों value का, लेकिन power में different है, power में different है तो क्या होगा तो क्या होगा, मुझे बताओ तो क्या होगा, मुझे बताओ अगर ये value, अगर ये value, गेटा दिन चिरो है अगर ये value, गेटा दिन चिरो है, तो उसमें क्या होगा न, जिनका power बड़ा अगर baseatherad 0 है condition क्या है,only baseatheradad 0 है तो power जिन में बर्षो करके है बरा नंबर, जिन में चोटा है जोटा है ठीक है समझ में आ गया तो इसलिए condition क्या है अगर condition यह है कोई भी value मैंने ले लिया 10 और 10 इसमें मैंने दे दिया किया इसमें दे दिया 4 इसमें दिया 3 तो आसानी से बोल नहीं सकते हो कि आप 10 to the more 4 है बड़ा नमबर क्योंकि power दोनों का different है इनका power छोटा है तो ये power बड़ा है तो यह असनी से हो जागा, मैंने तो वही कहने जा रहती है वही तो मुझे बोलना जा रहती है यह होग का तो आपको क्या आःगा चाहे तो आप power को सेम कर दो चाहे तो पावर को सेम कर दो अब और एक उल्टे एक्जम्पल ले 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 तो फोर टू दिपाओर टेन है और आपका थ्री दू दिपाओर टेन है मैं कहने मैं आपको पूछ रहा हूँ भाई मुझे बताओ कुन सा कुश्चन का एंसर कुन सा दो भैलू है तो इसमें से कुन स बरा है वही तो बरा नंबर है आरे सही बतने हैं आपको समाझ में आ गया है जेनका पावर से मैं आगाद्यून मंगा तो ज BM का पिपेश बचोज़ क्या सकते हैं कुशर क्या है तो हम लोग्लो म क्या सीचे पावार को हम न इक्वैल करते तो ने वेल करने के पाद देख लेंगे जिन में बेस बड़ा है वो बड़ा नंबर बन जेगा जिन में बेस चोटा है चोटा नंबर बनेगा बोला है ठीक है चलो तो टू तू दी पावार 63 को हम लोग क्या से लिख सकता हैं 7 इंटू 9 3 5 into 9 5 3 into 9 और 6 2 into 9 कर सकते भाई a to the power भाई concept a to the power M N तो में ने तो यह भी लिख सकता हूं ने तो बास होई करोंगा अब तो होई काम में करोंगा ना फॉर्मुला ही है फुर्मुला फुराने वाला ही फॉर्मुला है टेंसिन मदलो तो टू टू दी बड़ा सवें कितना होते ह 4 4 to the 8 8 to the 16 16 to the 34 32 32 32 to the 64 64 to the 128 128 है ठीक है 128 है 128 तो दिपार यह है आपका 3 2 दिपार 5 मतलब 3 2 दिपार 4 81 है 81 इंट्व 2 4 3 2 4 3 हो गया 9 249 हो गया फिर यह आपका क्या हो जाएगा यह आपका हो जाएगा 125 125 दिपार 9 और यह आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा 6 36 36 दिपार 9 आम मुझे बताओगे आम मुझे बताओगे प्लीज जो इसमें से कुन सा भैलू बढ़ा है आरे भाई यही तो भैलू बढ़ा है सबसे क क्योंकि देखो भाई सबका पाउर सेम है लेकिन बेस है two forty-three उसके बाद कौन सा नमबर रहागा इसके बाद यह नमर है उसके बाद यह नमर आ तो समस में आगया एसंडिंग अगर मैंने एसंडिंग टो टेसंडिंग लरीन ल कई साशंडिंग टुम में बनागो, ऐसंडिंग 4 लिये बहुत जादा थैंक्स है और वीडियो को इतना जादा लाइक और सियार कीजिए तैंक्स